दोस्तों, आज आपके लिए एक और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम लोगों ने एनिमेशन के साथ साथ कलर का उपयोग किया है। दोस्तों, इसके पहले के वीडियो में हम लोगों ने missing view third angle position में राइट हैंड साइड व्यू से और लेफ्ट हैंड साइड व्यू से कैसे निकालते हैं इसके बारे में जानकारी दी थी। और उसके बाद के वीडियो में हमने लेफ्ट हैंड साइड व्यू से फर्स्ट एंगल पोजीशन में व्यू कैसे निकालते हैं इसके बारे में जानकारी दी थी। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम दो ऑब्जेक्ट के व्यू निकालेंगे। तो चलिए दोस्तों, अब हम पहला वीडियो देख, पहला ऑब्जेक्ट देखते हैं। दोस्तों, इसके पहले हमने एक और वीडियो शेयर किया था, उसमें व्यू ड्राइंग शीट पर सेंटर में कैसे निकाले इसका ये वीडियो है। उस पर आपको एग्जाम में ज़्यादा अंक अर्जित करने हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और पूरा देखिएगा। इसमें आपको पूरी की पूरी जानकारी दी है जो एग्जाम के वक्त बहुत उपयोगी है और अपने मार्क बढ़ाइएगा। चलिए दोस्तों, अब हम पहला ऑब्जेक्ट देखते हैं। दोस्तों, आपको एक क्वेश्चन इस तरह से रहेगा, missing view का क्वेश्चन इस तरह से रहेगा। Figure show top view and side view of an object, draw its missing view that is front view in first angle projection, right hand side view. दोस्तों, आपको missing view निकालना है, राइट हैंड साइड व्यू से उसको देखना है, उसका जो साइड व्यू है वो राइट हैंड साइड से देखना है। जब हम राइट हैंड से देखते हैं टॉप फर्स्ट एंगल पोजीशन में, तब वो उसका जो साइड व्यू होता है वो लेफ्ट साइड की तरफ चला जाता है, और लेफ्ट साइड की तरफ जब साइड व्यू देखते हैं तब वो राइट साइड की तरफ चला जाता है। ये एक मेन बदलाव है। और दूसरा जो बदलाव होता है वो एक्सिस लाइन के नीचे जो होता है वो टॉप व्यू आता है, और टॉप व्यू के बिल्कुल ऊपर फ्रंट व्यू आता है। अगर हमारा साइड व्यू राइट साइड है तो लेफ्ट साइड को चला जाएगा, अगर लेफ्ट साइड है तो राइट साइड को चला जाएगा। ये मेन दो बदलाव होते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम इसका पहले सबसे पहले उसको लेआउट कैसे है वो बनाते हैं। दोस्तों, इस तरह से आपका लेआउट रहेगा। इसके पहले आपको इसकी जो लंबाई है साइड व्यू की वो 40 एम एम है और हाइट है 30 एम एम। टॉप व्यू की जो लंबाई है वो 60 एम एम और हाइट है 40 एम एम। जो टॉप व्यू की जो लंबाई होती है वो फ्रंट व्यू की लंबाई होती है, और फ्रंट साइड व्यू की जो लंबाई होती है वो टॉप व्यू की ऊंचाई होती है, और साइड व्यू की जो हाइट होती है वो फ्रंट व्यू की हाइट होती है। ये बात आप हमेशा ध्यान में रखिएगा। तो आपको इस तरह से उसका अरेंजमेंट आ जाएगा। आपका साइड व्यू इस तरह रहेगा, फ्रंट व्यू बिल्कुल टॉप व्यू के ऊपर रहेगा और टॉप व्यू बॉटम साइड में रहेगा, एक्सिस लाइन के नीचे रहेगा। तो आपकी इस तरह से डायमेंशन रहेंगे। दोस्तों, इस तरह से आपके डायमेंशन दिए थे। साइड व्यू की लंबाई है 40 एम एम, हाइट है 30 एम एम और जो साइड व्यू की हाइट है वो आपकी फ्रंट व्यू की हाइट रहेगी। और Top व्यू की जो लंबाई है, कुल लंबाई 60 एम एम, तो वो फ्रंट व्यू की लंबाई रहेगी। इस तरह से आपका एक लेआउट तैयार हो जाएगा। दोस्तों इसका अब हम कंस्ट्रक्शन जो लाइन होते हैं उसको देखेंगे। देखने से पहले आपको ये बता दूं कि अगर डायमेंशन दिया है आपके ड्राइंग में पूरे, तो आपको डायमेंशन से हिसाब से ही निकालना पड़ेगा। अगर डायमेंशन नहीं दिया है तो आपको वो सेट करके निकालना पड़ेगा अपने हिसाब से, जो कि अच्छे लगे। तो दोस्तों चलो इसको अब हम इसके प्रोजेक्शन लाइन खींच लेते हैं। इस तरह से हमने वर्टिकल प्रोजेक्शन लाइन जो है हर एक ऑपरेशन के वो वर्टिकल प्रोजेक्शन लाइन हमने खींच ली है। अभी हम इसके हॉरिजॉन्टल देखिए इस तरह से, इस तरह से हमारा जो ब्लॉक आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से हमारे ऑपरेशन आ जाएंगे। देखिए यहाँ एक ऑपरेशन दिया है और यहाँ एक दिया है, और इधर से ही वो ठीक दिखता है, मतलब ये दोनों ऑपरेशन जो दिए हैं इसकी कुल डेप्थ एक जैसी है। ये देखिए 15 एम एम, उसमें कोई बदलाव नहीं है। अगर पीछे वाला ये वाला जो ऑपरेशन है ये पीछे के साइड चला जाता है इस व्यू में, अगर इसमें डॉटेड आ जाती है तो इसकी हाइट कम या ज़्यादा हो सकती थी, लेकिन दोनों की इस ऑपरेशन की हाइट एक जैसी है, इसलिए उसको दोनों को इस मतलब ठीक दिखाया है। मतलब ये दोनों ऑपरेशन, ये वाला और ये वाला ऑपरेशन, दोनों की डेप्थ जो है, गहराई है, वो एक जैसी है। और ये इस तरह से दिखेगा। तो सबसे पहले आपको एक इसका आइसोमेट्रिक व्यू बनाना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों अब हम इसका आइसोमेट्रिक व्यू बनाते हैं। आपका आइसोमेट्रिक व्यू इस तरह से आएगा। देखिए दोस्तों आपका आइसोमेट्रिक व्यू इस तरह से आएगा, जो कि आपको ऊपर से दिखेगा। ये जो है येलो सेक्शन ये ऊपर से इस तरह से दिखेगा। उसके बाद ये जो इधर से देखेंगे तो आपका ये पिंक सेक्शन दिखेगा, पिंक के दो, पिंक कलर के दो ब्लॉक दिखेंगे और येलो कलर के आपको तीन ब्लॉक दिखेंगे, एक दो और तीन। इस तरह से आपका आइसोमेट्रिक व्यू आएगा। तो ये आपको रफली बनाना पड़ेगा, या फिर अगर क्वेश्चन में लिखा है कि आपको वो आइसोमेट्रिक भी बनाना है और उसका missing view भी निकालना है, तब ये परफेक्ट निकलेगा, नहीं तो ये रफली निकाल के आप मिटा सकते हैं इसको, इसकी कोई ज़रूरत नहीं। अगर उसमें लिखा है कि खाली missing view निकालो तब। तो दोस्तों इस तरह से आपका Top व्यू आएगा, जो कि ये येलो कलर में दिया है और ये पिंक कलर से साइड व्यू। अब देखिएगा फ्रंट व्यू में इस तरह से आएगा, मतलब ये ऑपरेशन जो हमने बताया आपको, ये वाला और यह वाला ऑपरेशन, इसकी दोनों की गहराई एक जैसी है, मतलब इधर का भी गहराई एक जैसी है, इधर की भी एक जैसी है। और उस ऑपरेशन की लंबाई है 20 एम एम और गहराई है इधर दिखाया गया है जो कि 50 एम एम है। तो आपको इसके व्यू कैसे दिखते हैं वो अब हम देखते हैं। देखिए हमने ये पहला ब्लॉक निकाला है, ये वाला, फिर दूसरा निकालेंगे इधर का, इस तरह से ब्लॉक आएगा। ये ब्लॉक आपको दिया गया था, इसकी लंबाई है 15 एम एम, इधर है 15 एम एम और हाइट कितनी है 15 एम एम।
उसके बाद दूसरा ब्लॉक ये इस तरह से आएगा, ये वाला ब्लॉक आपका। और अब ये बड़ा सा जो ब्लॉक दिया है ये ये अब हम इधर से निकालेंगे, बिल्कुल इधर आएगा आपका, इस तरह से आएगा, जो कि इस तरह से आएगा। देखिए आप, इसके प्रोजेक्शन लाइन भी बिल्कुल वही मिलते हैं। इस तरह से आपका फ्रंट व्यू, टॉप व्यू और साइड व्यू बन जाएगा। और इसके missing view जो थे फ्रंट व्यू के, वो पूरे के पूरे ऑपरेशन आ गए, क्योंकि हर एक प्रोजेक्शन लाइन में कोई ना कोई ऑपरेशन आया है, कोई भी लाइन मिसिंग नहीं है। चलिए दोस्तों, इसको अब हम एनिमेशन के द्वारा टॉप व्यू, फ्रंट व्यू और साइड व्यू कैसे दिखते हैं ये देख लेते हैं। ये हमारे एनिमेशन से हम देखेंगे। सबसे पहले हम इसका टॉप व्यू देखेंगे। देखो इस तरह से टॉप व्यू हमारा आएगा पूरा येलो कलर में। इसके बाद यह है साइड व्यू पिंक कलर में, देखिएगा। और इसके बाद आता है फ्रंट व्यू जो इस तरह से रहेगा। दोस्तों आपको इस तरह से वो सेट करना है पूरा। और फ्रंट एंगल पोजीशन में, फर्स्ट एंगल पोजीशन में आपका जो टॉप व्यू होता है हमेशा नीचे आएगा एक्सिस लाइन के। साइड व्यू अगर लेफ्ट साइड है तो राइट साइड को चला जाएगा, और राइट साइड साइड व्यू है तो लेफ्ट साइड को चला जाएगा। तो दोस्तों हमारा ये राइट हैंड साइड व्यू है, मतलब इधर से हम साइड व्यू देखते हैं इसको, तो ये इधर चला गया है। फर्स्ट एंगल में ये बदलाव, मेन बदलाव है। और दूसरा बदलाव जो होता है वो टॉप व्यू हमेशा नीचे आता है और उसके ऊपर सिर्फ फ्रंट व्यू आता है। अब हम दूसरा ऑब्जेक्ट देखते हैं। दोस्तों यह हमारा दूसरा ऑब्जेक्ट है। इसमें लिखा है, क्वेश्चन है, figure shown front view and side view of an objects, draw its missing view that is top view in the first angle projection, right hand side view. इसमें भी आपको राइट हैंड साइड व्यू से साइड व्यू देखना है, राइट हैंड से साइड व्यू देखना है और उसका आपको मिसिंग जो है टॉप व्यू है वो निकालना है। तो दोस्तों इस साइड से आपको राइट हैंड साइड जो है इधर से आपको देखना है, अगर इधर से साइड व्यू देखते हैं तो आपका वो लेफ्ट साइड चला जाएगा और ठीक इस फ्रंट व्यू के नीचे आपका टॉप व्यू आ जाएगा। चलिए दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं। दोस्तों इस तरह से आपके ऑब्जेक्ट्स रहेंगे, ये फ्रंट व्यू, साइड व्यू और ठीक इसके नीचे फ्रंट व्यू के नीचे आपका टॉप व्यू आ जाएगा। फ्रंट व्यू की कुल लंबाई है 80 एम एम और हाइट है 60 एम एम। साइड व्यू की कुल लंबाई है 50 एम एम और हाइट है 60 एम एम। इसकी जो लंबाई होती है साइड व्यू की वो टॉप व्यू की ऊंचाई होती है, ये बात हमेशा ध्यान में रखिएगा। दोस्तों आपको हमने पहले ही बताया कि हमने एक ऐसा वीडियो बनाया है जो कि आपके बहुत फ़ायदेमंद है, जिससे आपके मार्क बढ़ सकते हैं। तो इसको पूरा ज़रूर देखिएगा। पेपर को, एग्ज़ाम को जाने से पहले इसको आप पूरा का पूरा ज़रूर देखिएगा और इसको फॉलो कीजिएगा। हंड्रेड परसेंट आपको ज़्यादा मार्क मिलेंगे।
दोस्तों इस तरह से आपका ये लेआउट बन जाएगा। इसमें आपका साइड व्यू इधर आएगा और Top Front व्यू इधर आएगा और Top व्यू इधर आएगा। एक्सिस लाइन के नीचे बिल्कुल Top व्यू आएगा। तो इस तरह से रहेगा आपके। तो दोस्तों ये मेजरमेंट देखते हैं अभी इससे। ये हमारे Front व्यू की लंबाई है एटी एम एम, जो कि इधर भी Top व्यू की लंबाई भी एटी एम एम होती है। साइड व्यू की जो लंबाई होती है वो फिफ्टी एम एम है, वो Front व्यू की Top व्यू की हाइट होती है। तो इसके हमने एक्सिस लाइन निकाले, ये कंस्ट्रक्शन लाइन निकाले, पूरे एक्सटेंशन लाइन जिसको बोलते हैं हम, वो निकाले वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल। इस तरह से आपका 45 डिग्री में निकालना है आपको। अब इसका हम एक आइसोमेट्रिक व्यू निकालेंगे। दोस्तों जब तक आप आइसोमेट्रिक व्यू नहीं निकाल सकते तब तक आपकी आइडिया क्लियर नहीं हो जाएगी। इसमें देखिएगा एक स्लॉट दिखाया गया है जो कि Front व्यू से क्लियर दिखता है, थ्रू स्लॉट है, जिसको साइड व्यू से कोई ऑपरेशन नहीं दिया है, मतलब ये डॉटेड आ जाएगा पूरा। और इसमें जो एक स्लॉट है ऊपर से देखो तो इधर बाद में इधर भी डॉटेड लाइन है, इधर भी डॉटेड लाइन है, और साइड व्यू में देखो आप इधर भी डॉटेड लाइन है, इधर भी डॉटेड लाइन है। मतलब ये इसमें जो ब्लॉक बने हैं लगभग चार ब्लॉक ऊपर बने हैं, इस तरह से आपके आ जाएंगे। देखिए दोस्तों इसका जो साइड व्यू है ये इधर है जिसको हमने ग्रीन कलर दिया है, और Front व्यू है इधर है जो कि हमने पिंक कलर दिया है, और Top व्यू को हमने येलो कलर दिया है। तो दोस्तों देखिए ये जो ऑपरेशन दिखाया गया है ये थ्रू दिखाया गया है इधर, इसलिए इसकी डॉटेड लाइन इधर आ गई है। और बाद में हमने आपको बताया कि यहाँ भी डॉटेड लाइन है, यहाँ भी आएगी। अगर ये पूरा ऑपरेशन एक जैसे सॉलिड होता तो यहाँ डॉटेड लाइन नहीं आती है, ये हिडन हो गया इधर से, ठीक है। इधर भी वैसा ही हो गया, बीच में इसका हिस्सा कटा हुआ है। इधर से भी देखो साइड व्यू से भी इधर से देखा जाएगा तो यह ऑपरेशन जो है अगर ये रिब्स पूरी लंबाई तक हो जाती तो इसमें कोई डॉटेड लाइन नहीं आती, ये बीच में कटा हुआ है इसलिए डॉटेड लाइन है। और इनके चार हाइट जो है एक जैसी है सभी की, फिफ्टीन एम एम। इस स्लॉट की जो हाइट है टोटल फिफ्टीन एम एम है। इस तरह से आपका ये ऑब्जेक्ट आइसोमेट्रिक व्यू में ऑब्जेक्ट बन जाएगा। तो इसको इस तरफ से आपको देखना है। तो चलिए दोस्तों अब हम इसका अब missing view निकालते हैं, Top व्यू। तो आपको इस तरह से ब्लॉक दिखेंगे, एक दो तीन चार। तो हमने पहला ब्लॉक निकाला है, अब हम दूसरा निकाल लेते हैं। ये देखिए ये दूसरा हो गया हमारा, उसके बाद थर्ड वन, इसके बाद फोर्थ, और ये बाद में जा रहा था ये प्लस का जैसे चिन्ह है वो निकलेगा। ये देखो देखिए इस तरह से, इस तरह से आपका ये Top व्यू बन जाएगा। तो दोस्तों इसको हम एनिमेशन के द्वारा हम देख लेते हैं एक बार, Top व्यू, Front व्यू और साइड व्यू एनिमेशन के द्वारा कैसा दिखता है इसके बारे में हम वीडियो क्लिप के द्वारा देख लेते हैं।
देखिए दोस्तों, इसमें हम सबसे पहले देखिएगा फ्रंट व्यू जो कि पिंक कलर दिया था हमने। इसके बाद आते हैं साइड व्यू, जो राइट हैंड साइड व्यू था वो लेफ्ट हैंड को चला गया। और उसके बाद आते हैं टॉप व्यू, इस तरह से रहेगा। यदि कहीं इस ऑपरेशन के यहाँ हिडन लाइन दिया गया है, इधर भी हिडन लाइन है, जो बॉटम का ऑपरेशन है उसके आपको इस तरह से आपको ड्राइंग निकालना है missing view. दोस्तों, आपने हमारे चैनल को अभी तक लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया होगा तो अभी लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you.